Hello students, let's see this question. Here we have compare the following. हमें क्या करना है, इनको कंपेयर करना है। तो अगर हम फर्स्ट पार्ट देखेंगे, हमारे पास है two by eight and minus five by eight. तो हम सबसे पहले देखते हैं डिनोमिनेटर सेम है या नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हमने देखा डिनोमिनेटर तो सेम है, एज डिनोमिनेटर आर सेम, ठीक है। तो इस केस में तो हमें सिर्फ क्या करना है, न्यूमरेटर को चेक करना है। तो हम देखेंगे टू, टू ग्रेटर है माइनस फाइव से, इसका मतलब टू बाई एट जो है वो ग्रेटर होगा माइनस फाइव बाई एट से, ठीक है। सेकेंड पार्ट अगर हम देखते हैं, हमारे पास है five by six and five by nine. तो यहाँ पर अगर हम देखें डिनोमिनेटर सेम नहीं है, as denominator are not same. तो हम कैसे कंपेयर कर सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, पहले इनका डिनोमिनेटर सेम बनाएंगे। डिनोमिनेटर सेम बनाने के लिए हम क्या करेंगे, सिक्स एंड नाइन का कॉमन डिनोमिनेटर देखेंगे, मतलब एलसीएम देखेंगे। कॉमन डिनोमिनेटर जो होगा वो क्या होगा, एलसीएम होगा, LCM of six and nine. Six and nine का एलसीएम क्या होता है, सिक्स को हमने लिखा टू इंटू थ्री, नाइन को लिखा हमने थ्री इंटू थ्री। तो जो हमें एलसीएम मिल जाएगा वो क्या मिल जाएगा, एटीन, ठीक है। तो हमें क्या करना है, दोनों के डिनोमिनेटर्स को एटीन बनाना है। तो सिक्स को एटीन कैसे बनाएंगे, थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में। फिफ्टीन बाई एटीन मिला, फाइव बाई नाइन है, नाइन को एटीन बनाना है, टू से करना पड़ेगा, टेन बाई एटीन मिला। अब दोनों के डिनोमिनेटर्स क्या है, सेम है। तो अब हम न्यूमरेटर देखेंगे, न्यूमरेटर में फिफ्टीन है एंड टेन है। फिफ्टीन बड़ा है टेन से, इसका मतलब फिफ्टीन बाई एटीन ग्रेटर होगा टेन बाई एटीन के, और फिफ्टीन बाई एटीन है क्या, फाइव बाई सिक्स, और टेन बाई एटीन क्या है, फाइव बाई नाइन। तो फाइव बाई सिक्स ग्रेटर हो गया फाइव बाई नाइन के। अब है हमारे पास six by seven and six by thirty nine, ठीक है। तो इस केस में भी अगर हम देखेंगे तो डिनोमिनेटर क्या है, सेम नहीं है। तो हम डिनोमिनेटर को सेम बनाएंगे, तो हम क्या कर देंगे, एलसीएम ले लेंगे। कॉमन डिनोमिनेटर क्या हो जाएगा, LCM of seven and thirty nine, ठीक है। सेवन हमारा प्राइम नंबर है, तो इनका जो एलसीएम होगा वो क्या आ जाएगा, सेवन मल्टीप्लाइड बाय थर्टी नाइन, मतलब क्या आ गया टू सेवेंटी थ्री। अब दोनों का डिनोमिनेटर हमें टू सेवेंटी थ्री बनाना है, तो सेवन को हमें थर्टी नाइन से करना पड़ेगा, तो न्यूमरेटर को भी करेंगे। तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे इनको मल्टीप्लाई करके हमें क्या मिल जाएगा, two thirty four divided by two seventy three.
Same six by thirty nine इसको टू सेवेंटी थ्री बनाना है तो सेवन से मल्टीप्लाई कराएँगे, दोनों में कराना पड़ेगा। अब दोनों के डिनोमिनेटर सेम है तो हम न्यूमरेटर को कंपेयर कर लेंगे। 234 बड़ा है 42 से, इसका मतलब 234 बाय 273 बड़ा हो जाएगा किससे? 42 बाय 273 से। ये है क्या बेटा? 6 बाय सेवन है और ये क्या है? 6 बाय थर्टी नाइन है। तो हमारा सिक्स बाय सेवन क्या हो गया? ग्रेटर हो गया सिक्स बाय थर्टी नाइन से। I hope all the parts are clear to you. Thank you.